हलो तो वर्कम टेक्निकल इसरार यूटूब चैनल जब कोई यूटूब पे आता है उसकी तमन्ना एक ही रहती है कि मेरा यूटूब चैनल ग्रो हो जाए साथ में मेरे को लोगबाग जानने भी लग जाए मेरे सब्सक्राइबर भी बढ़ जाए मेरे व्यूज भी इंक्रीज हो जाए और साथ में अच्छा खैसा पैसा भी आ जाए तो इस वीडियो में मैं आपको विद्प्रूप आपको दिखाने वाला हूँ साथी साथ आपको बताऊंगा जो भी इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ वो बात सच है 101% है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि 30 दिन लगबग 30 दिन भी नहीं हुए 27 या 28 दिन हुए होंगे क्या 30 दिन ही मालो यानि कि एक महिना ही मालो उसके अंदर यहाँ पे 34,000 यानि कि 34,000 सस्क्राइबर कम्पलीट हो गई है ऐसी इस बंदे ने क्या टेक्निक लगाई ऐसी उस वीडियो में उसने कौन सी वीडियो पब्लिस करी ऐसी उसको लोग बाग इतनी जल्दी जानने क्यों लगगे सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा पर उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा पिछले वाली वीडियो पे आपने 2K लाइक्स कंपलीट करा दे थे उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो पे भी आप करा दोगे यानि कि लाइक कर दीजिए चैनल पे पहली बार आही है सब्सक्राइब जूरू कर दे ना क्योंकि आपको पता कि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भी देते है अब दोस्तों आपको बता दू हर बंदा मैनत करता है कोई अपने हाथ टैग काटेगरी में अजमाता है कोई व्लोक्स में अजमाता है कोई प्रैंक्स में अजमाता है कोई यहाँ पे मेंदी के चैनल करूं वह भी यूटूब चल से आज मैं आपको रियल प्रूफ दिखाने वाला हूं कि एक यूटूबर ऐसा है जिसने अभी एक महिना भी नहीं हुआ है और यहां पर 34 के सब्सक्राइबर यानि के 34 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिया है बड़ी जल्दी से और चैनल इस तरह से बूस्ट हो रहा है बिल्कुल आग लगा रखी है अभी के ट्रेंड चल रहा है वह यहां पर दो ट्रेंड चले हुए है एक ट्रेंड तो यह चला हुआ है कि मोटर व्लोगिंग अगर कोई बंद आगे हो या फिर बाइक से ओफिस जा रहे हो आ रहे हो तो सीधा आप मोटर व्लोगिंग वगेरा भी कर सकते हैं वैसे आपको लाइव इस्टेल ब्लोगर होगे या फिर यहां पर मोटर व्लोगिंग होगी इस टाइम ऐसे चैनल पर बाढ़ आगी है सब्सक्राइबर की पोल खोली जा रही है ठीक है इस चैनल का क्या नाम दूब मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है मैं अपने नाम दरीग से दे सकता हूं कि जिस तरह CBI ओफिसर जांच करते हैं किसी भी मैंटर को इस तरह की यह चैनल होते थे पर होते होते ही इस तरह का जो चैनल का जो क्रेज ह है वो बढ़ गया है और लोगों बागों के जो वीवर्स है वो बहुत ज़्यादा इन चीजों को देखता है हाला कि मैं भी इन चीजों को बहुत ज़्यादा देखता हूं और मेरे को भी काफी ज़्यादा इंटरेस्ट आता है और मुझे दूसरे की बातों पता चलता है कि किस तरह से दूसरा बंदा किस तरह से चीट करता है एक दूसरों को मैं कुछ यहाँ पे ज़्यादा नहीं बताने वाला हूँ बस आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पे आप इन चीजों को देखना कि मैं किस हिसाब से आपको क्या समझाना चाहता हूँ अगर आप भी इस फिल्ड में आना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे खर्चा करना पड़ेगा इस टार्टिंग में बट उसके बाद यहाँ से आप अपने चैनल को बोस्ट कर सकते हैं यकीन मानिए नजरों में एक नहीं कहीं सारे चैनल है बट एक यहाँ पर एक्जामपल मैं आपको धिखाने वाला हूँ और बताने वाला हूँ दोस्तो इस थरह के जो चैनल है वह बड़ी ही जल्दी ग्रो हो रहा है फस्ट ग्रो है अर्निंग भी हो रही हैसeeeee और दिन बे दिन बहुत सारे सस्क्राइबर बढ़ते जा रहे है अब यह चैनल आप देख सकते हो यह है नोटी गबरू यह एक ऐसा यूटूब चैनल है जिसके एक महीना भी कंप्लीट नहीं है पूरा प्रूफ दिखाऊंगा आपके जो कि इनके यहां पर 34,000 सस्क्राइबर कंप्लीट होगे अगर वीडियोज पर व्यूज देखेंगे सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि यहां पर मैं वीडियोज पर क्लिक करता हूँ और इनकी वीडियो सिर्फ ओनली 10 या 11 है 10-11 वीडियोज में इनके इतने सस्क्राइबर आया है और व्यूज आया है यहां अगर किसी के साथ फ्रोड कर रहा है तो उसी को बुलाके उनसे बात करके और यह रिकोर्ड कर लेता है एक DSLR से ठीक है अब यहां पर ज्यादा आपको नहीं बताना वाला हूँ यहां पर अबाउट में जाता हूँ अबाउट में अगर आप देखोगे तो यहां पर आप द सब कुछ यहां पर इन्होंने कर लिया है आप देख सकते हो कि इनके यहां पर 34,000 subscriber है बट इसमें आपको एक काम करना पड़ेगा एक होती है script पर काम करना उसमें बड़ा टाफ होता है script लिखनी पड़ती है बोलना पड़ता है समझाना पड़ता है यहां पर कोई script का मतलब नहीं होता है एक बंदे को इधर से पकड़ते है एक बंदे को इधर से पकड़ते है या example के तोर पे मेरे को कोई harassment कर रहा है बार-बार मेरे को कुछ बोल रहा है मेरे से पैसा मांग रहा है बार-बार मेरे को यहां पर कुछ complaints कर रहा है तो ऐसे में क्या होता है कि उस बंदे मैं तो करूंगा और पैसे भी देने पड़ेंगे मैं बोलूँगा भई मैंने पैसे दे दिया मैं एक example आपको बता रहा हूँ तो इस तरह की जो conversation होगी जो बातचीत होगी ठीक है वो record कर लेते है DSLR वाले ठीक है ये पाजी भी ऐसे कर रहा है ये बंदा नोटी गबरू he is a very great person मैंने इनकी वीडियोज देखी है मैं काफी ज़्यादा inspire हुआ हूँ ठीक है और ये इस तरह की जो channel है इस time बहुत ज़्यादा boost हो रहा है अब यहाँ पे थोड़ा सा खर्चा आपको लगता है एक तो DSLR आपको लेना पड़ेगा उसके बाद यहाँ पे जो wireless जो microphone होते है जो mic होते है वो आपको लेना पड़ेगे बस ये खर्चा है और यहाँ पे ना कोई script की जरवत होती है ना कुछ निया लोग बाद अगर एक वीडियो आप डाल दे तो आपको comment करते है बोलते है कि हमारी family में भी issue हो रहा है या मेरे दोस्त तेसा कर रहा है या मेरी girlfriend कर रहा है या कुछ भी किसी भी तरह की हो किसी को expose करना है तो मतलब ये एक हिसाफ से देखा जाए ऐसा नहीं है बिल्कुल गलत है ये सही भी है कोई बंदा किसी को मार रहा है तड़फा रहा है बेफाल तुम्हें pressurize कर रहा है इस तरह को expose करने के लिए ये वीडियो है ये prank के channel होते थे इस time और इन्होंने इस तरह के channel ज़िया ज़्यादा ही boost इस time चल रहा है उम्मीद करता हूँ इस channel को आप check करें आपको सारी चीज समझ में आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि किस तरह की videos बन रहे है किस तरह को shoot करें उम्मीद करता हूँ ये video आपको पसंद आयोगी अगर वाकई में ये concept आपको पसंद आया है और आपको लगा के इस category में मैं आगे बढ़ सकता हूँ तो like करिए, channel को subscribe करिए comment में करके जुरू बताना मेरे को कि यार की concept अच्छा है ये बुरा है मिलता हूँ आपको next video में दब दखिले टाटा बाई बाई जैहिन